नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. karwa_chouth guruwaar के दिन है और इस दिन भगवान गणेश, माँ पार्वती और चंद्रमा की पूजा की जाती है। चंद्रमा आयु, सुख और शांति का कारक माना जाता है, इसीलिए व्रत करके महिलाएँ चंद्रमा की पूजा करती हैं ताकि जीवन में खुशियाँ आए, पति की आयु लंबी हो और घर में सुख शांति प्रेम बना रहे। और इस वर्ष ये जो करवा_चौथ है, विशेष तौर पर बहुत सारे शुभ शुभ योग बन रहे हैं और इसलिए ये खास है। पूरे सत्तर सालों के बाद ऐसा योग बना है और ये पर्व सौंदर्य प्राप्ति का भी है। ऐसा मानते हैं कि इस पर्व को करने से, व्रत को रखने से रूप और सौंदर्य का वरदान भी मिलता है। इस दिन सौभाग्य की प्राप्ति के लिए प्रयोग भी किए जाते हैं जो हंड्रेड परसेंट सफल होते हैं। आज हम आपको वो भी बताएँगे। इस बार करवा_चौथ करवा_चौथ के व्रत के नियम और सावधानी क्या है, पहले ये जान लें। केवल सुहागन महिलाएँ या फिर ऐसी लड़कियाँ जिनकी शादी तय हो चुकी है, ये व्रत रखती हैं या रख सकती हैं। यह व्रत सूर्योदय से लेकर चंद्र उदय तक यानी चंद्रोदय तक रखा जाता है। निर्जल व्रत रखिए या फिर सिर्फ जल पीकर उपवास रखिए। जो महिलाएँ ये व्रत रखेंगी वो काला या फिर सफ़ेद कपड़ा नहीं पहनेंगी। लाल वस्त्र सबसे अच्छा माना जाता है। आप लाल वस्त्र पहनकर पूजा करें या फिर पीला वस्त्र भी पहन सकती हैं। इस दिन पूरा श्रृंगार यानी सोलह श्रृंगार करना चाहिए और पूरा भोजन भी जरूर करना चाहिए। ये नहीं कि थोड़ा बहुत खा के उठ गए, नहीं, भोजन पूरा खाना चाहिए एकदम से, जैसे आत्मा मन सब कुछ प्रफुल्लित रहे। अगर कोई महिला अस्वस्थ हैं तो उनके स्थान पर उनके पति भी ये व्रत रख सकते हैं ताकि व्रत छूटे नहीं। करवा_चौथ का अपयश से भी संबंध होता है क्योंकि चतुर्थी तिथि को रिक्ता और खला भी कहा जाता है। इस दिन शुभ कार्य नहीं करने चाहिए, वर्जित होते हैं। अगर आप एक बात जान लें, चतुर्थी तिथि के दिन अगर आप चंद्रमा को देखती हैं तो इससे अपयश लगता है, कलंक लगता है, इसलिए इस दिन चंद्रमा का दर्शन करना मना होता है। और गणेश जी की उपासना करके अगर चंद्रमा को आप नीची निगाह से अर्घ देते हैं तो अपयश का दोष भंग हो जाता है, या फिर छलनी से देखकर जल दिया जाता है तो अपयश का दोष भंग हो जाता है। इसलिए महिलाएँ छलनी से चंद्रमा को देखकर अर्घ देती हैं या फिर परछाई में देखती हैं चंद्रमा को। करवा_चौथ के दिन अगर अपयश दूर करने के लिए आप उपाय करें तो क्या करेंगे?
उसके पहले हम आपको बता दें, अगर आप पति पत्नी में बिना कारण के विवाद होते हैं तो मध्य रात्रि यानी रात 11 से 1 के बीच लाल वस्त्र धारण कीजिए। आप गणेश जी के सामने जाकर घी का दिया जलाएं और पीपल के पत्ते पर सिंदूर रखकर गणेश जी को अर्पित करें। अगर आप चाहें तो महिला हैं तो लाल पुष्प भी अर्पित कर सकती हैं। और एक मंत्र भी सामने स्क्रीन पर गया, ओम रिद्धि सिद्धि विनायकाय नमः। इस मंत्र का 108 बार जप कीजिए और ये जो सिंदूर है पूरे वर्ष आप पहनिए। यकीनन वाद विवाद नहीं होंगे, आपस में प्रेम भी बढ़ता चला जाएगा। दोस्तों, इस दिन एक और चीज़ है, हम आपको बता दें, जैसा हमने कहा भगवान गणेश के सामने घी का दिया जलाना चाहिए और उन्हें लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए। अगर आप मनचाहा विवाह करना चाहते हैं तो फिर इस दिन अपने उम्र के बराबर गणेश जी को लड्डू का भोग लगाएं और फिर सभी में वो लड्डू बांट दें। यकीनन मनचाहा विवाह आपका जरूर होगा। अगर किसी कारणवश पति पत्नी में दूरियां हैं, दोनों जॉब की वजह से अलग हैं या फिर किसी तरह के कोई टेंशन के वजह से अलग हैं, तब इसे ठीक करने के लिए करवा चौथ के दिन मध्य रात्रि में पति पत्नी जिनको इच्छा है वही कर सकते हैं। और मध्य रात्रि में आपको पीले वस्त्र धारण करके गणेश जी के सामने एक मुखिया घी का दिया जलाएं। अब उन्हें पीला वस्त्र और हल्दी की दो गांठ अर्पित करें। फिर एक मंत्र बोलना है, ओम गंग गणपतये नमः, ओम गंग गणपतये नमः। जितना ज़्यादा जप हो सके कीजिए और पीले वस्त्र में हल्दी को बांधकर अपने पास रख लें, अपने बेडरूम में रखें, अपने सिरहाने रखें। यकीनन पति पत्नी की दूरियां खत्म हो जाएगी, आप लोग करीब आ जाएंगे। तो छोटे-छोटे उपाय करके इस दिन आप भगवान को, गणेश जी को, माँ पार्वती को, चंद्रमा को मनाकर आशीर्वाद प्राप्त कर सकती हैं। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव।